Hello friends, welcome to the smart study cell, मेरा नाम है बोई गर्मा, तो स्वागत आपका एक और मत्तपूर्ण वीडियो में, जिसमें हम कर रहे हैं GK के top 500 question, तो ये series आपके exam के लिए काफी ज़्यादा important रहेगी, तो वीडियो को पूरा देखेगा, तो चली शूरू करते हैं first question से. फलो का किटोरा किस राज्या को कहा जाता है, यान की fruit bowl of India किस state को बोला जाता है, तो ये बोला जाता है हिमाचर परदेश को, जिसे क्या देव भूमी के नाम से भी जाना जाता है, यान हिमाचर परदेश में एक city है, कोटगड, जिसे क्या भारत का सेव का कटोरा बोला जाता ह next question रोटी किस गैंस की वज़ा से फूलती है तो जब हम आटा गूंतते हैं तो उसमें किया हवा भर जाती है यानि कि carbon dioxide भर जाती है तो जैसे ही रोटी को पकाया जाता है तो रोटी के गरम होने के साथ ही carbon dioxide रोटी में से निकलने की कोशिश करती है जिसके वज़े से रोटी के फूल जाती है यानि कि carbon dioxide की वज़े से रोटी फूलती है next question तो यह question आपके exam के लिए काफी ज़्यादा important रहेगा कि कि किस देश को सुयुक्त राष्टर सुरक्षा प्रिशिद के गैस 27 तस्या के रूप में चुना गया है और गस्तोयर 21 के महिने के लिए वे इसके देख्ष के रूप में भी काम करेगा यानि कि कौंसा देश United Nations Security Council के लिए non permanent member के तोर पे elect किया गया है या गस्तोयर 21 के लिए president के तोर पे भी सरब करेगा तो यह है मारा प्यारा भार्थ यानि कि option number B next question sodium दातू को dash में संहरित किया जाता है यानि कि sodium metal is stored in तो दो metal एक तो potassium एड एक sodium यह हवा के संपर्क में आते ही क्या oxygen कर लेते है जिसकी वज़से इन में क्या आग लग जाती है इसलिए इन metals को मेशा kerosene oil यानि कि मिट्टी के तेर में रखा जाता है next question किसको ओरंग जेब ने अपने पूरे जीवन के लिए कैद कर लिया था यानि कि who was imprisoned for the rest of his life बाई ओरंग जेब तो उन्नी सो थावन में ओरंग जेब ने अपने पिता शाजा को पूरे जीवन के लिए कैद कर लिया था और कहां पर किया था यह किया था आगरा के किले पे यहीं पर इनकी कैद 1966 में मोथ हो गई थी next question गंततव की SI काई किया यानि की what is the SI unit of density तो आपको पता है गंततव क्या होता है दरवयमान डवाइड वाई आइतन दरवयमान का unit आपको पता है किलोग्राम होता है आइतन का होता है मीटर क्यूब यह मीटर क्यूब ऊपर जाएगा तो यह आजाएगा किलोग्राम एम की पावर माइनस 3 यान की option number 1 है आंसर हो जाएगा इसमें जो Newton पर मिटर स्केर है यह SI काई है प्रिश्ट तनाव की यान की surface tension की and Kelvin तो आपको पता है यह तापमान की है and Ampere किसकी है यह विदुतदारा की यान की current की next question एक से दस दिसमबर दोयर इकिस तक Asia यूवा पैरा खेलों के चोथे संसकर्म की मेजबानी कौन सा देश करेगा यान की which country will host the fourth edition of Asian youth पैरा गेम फ्रॉम दिसमबर 1 तो 10, 2021 तो Asian youth पैरा गेम में 20 से कम उमर के 800 खिलाड़ी participate करेंगे and इसकी मेजबानी करेगा बहरीन जिसकी capital है मेनामा and बहरीन की मुद्रा है दिनार and बहरीन के current परदान मंत्री है खलीफा बिन सल्मान अल्खलीफा खलीफा बिन सल्मान अल्खलीफा next question लोहे को किठोर और मजबूत बनाने के लिए निमलिक तमेसे लोहे में क्या मिलाया जाता है तो लोहे को किठोर और मजबूत बनाने के लिए इसमें मिलाया जाता है कार्बन and कार्बन मिलाया जाने की वज़ए से लोहे को जो परमानू होते हैं वो एक जगह पे सित्हर हो जाते हैं और मूव नहीं कर पाते हैं जिसकी वैसे लोगा खटोर और मजबूत बन जाता है निमलिक्त में से भारत के महा नयवैदी की निक्ति कौन करता है यानि कि who among the following appoints the attorney general of India तो attorney general of India जिसको क्या article 76 के तैट appoints किया जाता है तो इनको appoint करते हैं भारत के राश्टरपती इसके साथ ही है chief election commissioner and कै को भी निक्ति करते हैं एंड हमारे current attorney general कौन है यह है के के वेनु गुपार next question एक सवतनतो रूप से लटका हो चुमबक हमेशा किस देशा में सरेकित होता है यानि कि freely suspended magnet always aligned in the dash direction तो यह aligned होता है उत्तर और दक्षन दिशा में तो यह किस वज़े से होता है कि आपको पता है कि धर्ति के as चुमबक काम करती है तो इस धर्ति का जो उत्तर वाली side होती है इसको track करती ही magnet की दक्षिन वाली side and इस धर्ति की जो दक्षिन वाली side है इसको track करेगी चुमबक की उत्तर वाली side जिसकी वज़से चुम्बक के उत्तर दक्षिन दिशा में सरीखित हो जाएगा नेस्ट कोश्चन वायू मंडल की सबसे निचली पर्थ कौन सी है यान कि the lowest layer of atmosphere is known as तो सबसे lowest layer होती है प्रोपो स्फियर यान कि शोब मंडल ये क्या सबसे घनी layer होती है ये इसमें जो स्टेटो स्फियर है इसमें क्या zone layer पाई जाती है इसमें क्या aeroplane fly करते है ये इसमें जो आयन मंडल है इसमें satellite communication होती है नेस्ट कोश्चन डैश शीचा का ऐसक है यान कि डैश is the aura flat तो सीशा का ऐसक है galner का एड़या और इसको आप याद कैसे रख सकते हो और इसको याद रख सकते हो लड़ू गलना से इसमें लड़ू से है lead और गलना से है galna कि galna कै और है lead की इसमें जो बोकसीट है ये थो बहुत ही ज़्याद है हर अक्जाम में पुछा जाता है यह और है अलमॉनियम की एरसो जो मेलाकाइट है यह और है तांबे की और पाराइट यह और है लोहे की नेस्ट कोईश्टन निमलिक्त में से कौन COVID-19 महामारी से लड़ने के लिए देश के समुईक प्रयास में योगदान करने के लिए प्रति दिन 25,000 N95 और N99 ग्रेड फेस मास्क का उत्पादन करने जा रहा है तो यह उत्पादन करने जा रहा है IIT कानपुर ओप्शन नमर डी नेस्ट कोईश्टन निमलिक्त में से कौन विदूत का सुचालक नहीं है यानि कि अगर आपको विडियो अच्छी लगी तो प्लीज इसे लाइक करें और कुमेंट करें आपका आज की विडियो में क्या स्कोर रहा और विडियो को अपने फ्रेंस और ग्रूब्स के साथ शेयर करें अगर आप पहली वर चैनल पर आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल के एकर को भी प्रेस करें तो मिलते हैं अगली विडियो में जै हिंद